Hello students, welcome to the official YouTube channel of Origin. स्वागत है आप सभी का आज के क्लास में। और आज हम numericals करेंगे, हमारा न्यू चैप्टर का numerical exercise chapter number two. तो चैप्टर नंबर टू का numericals हम करेंगे। चैप्टर है हमारा स्थिर विद्युत विभव तथा धारिता। चैप्टर नंबर वन का दो पार्ट आपने देखा। हम इस सेशन में कंप्लीटली एनसीईआरटी के न्यूमेरिकल सॉल्व कर रहे हैं। आप लोगों को मैं कई बार डिस्कस कर चुका कि कॉम्पिटिटिव एग्जाम के प्रिपरेशन के लिए एनसीईआरटी का न्यूमेरिकल बहुत ही ज़रूरी है बनाना। चाहे आप कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम, चाहे आप नीट का एग्जाम दे रहे हो, चाहे आप आईआईटी JEE का दे रहे हो या सीयूईटी के एग्जाम दोगे, सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में एनसीईआरटी के न्यूमेरिकल मस्ट आएंगे ही। अभी हमारा neet 2025 के लिए जो सृजन 3.0 बैच चल रहा है, अभी रजिस्ट्रेशन चल रहा है। आप लोगों को मैंने नोटिफिकेशन दिया था, अभी उस बैच के लिए रजिस्ट्रेशन चल रहा है। जून फर्स्ट को हम ओरिएंटेशन प्रोग्राम उसका करेंगे और जून थर्ड से हम उसके क्लास को स्टार्ट करेंगे। स्टार्टिंग के हंड्रेड स्टूडेंट्स के लिए हमने उसमें स्पेशल डिस्काउंट रखा हुआ है फी में, आप डिटेल देख लेंगे application में जाके। तो बहुत सी स्टूडेंट्स के स्पेशल डिमांड पर हमने उसको 200 स्टूडेंट्स के लिए कर दिया है। तो 200 स्टूडेंट तक फी आपको डिस्काउंट में होगा, आप उसमें जल्दी इनरोल हो जाइए। क्लास स्टार्ट होने के बाद आपको बेवजह बैकअप क्लास लेना पड़ेगा और आपके क्लासेस पेंडिंग में चले जाएंगे, इसलिए उस क्लास को आप जल्दी ले लीजिए, ठीक है। चलिए तो हम क्लास स्टार्ट करें आज का। और ये हमारा पहला क्वेश्चन देखिए, एक्सरसाइज के क्वेश्चन चैप्टर नंबर टू के। इस चैप्टर में हमको जो numericals करने हैं उसमें एक तो विभव से संबंधित क्वेश्चन होगा और दूसरा धारिता से रिलेटेड क्वेश्चन होगा, ठीक है। जैसा विद्युत आवेश तथा क्षेत्र में हमने दो तरह के numericals को डिवाइड करके किया। पहला पार्ट में हम विद्युत क्षेत्र की तीव्रता कूलाम के नियम पर क्वेश्चन किए, सेकंड पार्ट में हमने क्या किया, गास के थ्योरम पर बेस्ड क्वेश्चन किया। यहाँ पर दो तरह का क्वेश्चन आपको मिलेगा, विभव और धारिता से संबंधित। पहला नंबर का क्वेश्चन आप रीड करिए। देखिए आपको मैं हमेशा बताता हूं कि जब भी आपको न्यूमेरिकल बनाना है तो सबसे पहले आप क्या करो, स्टेटमेंट को ध्यान से पढ़ो। तो यहाँ पर आप देख रहे हो कि कथन में क्या कहता है, पांच गुणी दस की घात ऋण आठ कूलाम तथा minus three into ten to the power minus eight coulomb के दो आवेश सिक्सटीन सेंटीमीटर की दूरी पर स्थित हैं, सोलह सेंटीमीटर की दूरी पर स्थित हैं। दोनों आवेशों को मिलाने वाली रेखा के किस बिंदु पर वैद्युत विभव शून्य होगा? मतलब दोनों को मिलाने वाली जो रेखा है, अभी हम फिगर बनाते हैं, उसके किस बिंदु पर विभव शून्य होगा, मतलब वह क्या होगा, संतुलन का बिंदु होगा, ये हमको बताना है और अनंत पर विभव को शून्य मानना है। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है और आप लोगों को मैं विद्युत क्षेत्र की तीव्रता पढ़ाते समय बताया था कि विद्युत क्षेत्र की तीव्रता में भी जो क्वेश्चन बनता है और विभव में, दोनों में यह क्वेश्चन बनाने का पैटर्न सेम है। देखिए किस तरह से, आप इसके सॉल्यूशन को देखो ध्यान से। तो सबसे पहले हम दो आवेश बना लेते हैं, जैसा कि हमको क्वेश्चन में बताया है, तो वैसा हम एक फिगर ड्रा कर लेते हैं। फिगर बनाने से आपको ज़्यादा बेहतर समझ में आता है। ये दो आवेश हैं, दोनों आवेश के बीच की दूरी, ये दोनों आवेश के बीच की दूरी हमको क्वेश्चन में दिया हुआ है 16 सेंटीमीटर। तो ये दो दोनों आवेश हैं वह 16 सेंटीमीटर की दूरी पर स्थित है। ठीक है, पहले आवेश का जो मान है जिसको हम मान लेते हैं Q1, तो Q1 का वैल्यू कितना है 5 into ten to the power minus eight coulomb, ये है। और दूसरा जो आवेश है Q2, उसका जो मान है माइनस थ्री, ये निगेटिव चार्ज है, minus three into ten to the power minus eight coulomb, ये दिया हुआ है। अब इसके बीच में कोई बिंदु, मतलब दोनों के बीच में कहीं पर भी एक बिंदु हम ले लेते हैं जहां पर क्या बोलता है कि विभव शून्य हो। मान लो वह बिंदु ये है, इस पॉइंट को हमने ए ले लिया, इस पॉइंट को सपोज हमने बी ले लिया और इस बिंदु को हमने ओ ले लिया। अब हमको यहाँ पर निकालना है कि वह बिंदु की स्थिति क्या होगी या दूरी क्या होगी कि वहां पर विभव शून्य हो। तो यहाँ पर दो कंडीशन है, आप ए से भी दूरी निकाल सकते हो, आप बी से भी दूरी निकाल सकते हो। जब ये कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछता है तो साफ साफ लिखा रहता है कि फ्रॉम ए फ्रॉम बी, और इसमें कंफ्यूजन बहुत होता है क्योंकि कई बार हम बी से निकाल लेते हैं और आंसर हमको दिख जाता है, टिक करके चले आते हैं, जबकि पूछा ए से रहता है। लास्ट में मैं डिस्कस करूंगा कैसे ध्यान देना है आपको। तो सबसे पहले हम क्या करें, इनके बीच की दूरी को मान लेते हैं कि मान लो उसके बीच की दूरी क्या है, एक्स है, ए से, फ्रॉम ए, उस उदासीन बिंदु की दूरी ए से कितना है, एक्स है, ये हम मान लेते हैं। तो जो बची हुई दूरी है यहाँ से यहाँ तक का, वो कितना हो जाएगा, सिक्सटीन माइनस एक्स हो जाएगा। क्यों? क्योंकि टोटल डिस्टेंस सिक्सटीन है तो ये एक्स है, तो बचा हुआ सिक्सटीन माइनस एक्स होगा। अब नेचुरली आप यहाँ से देख रहे हो, आपको यहाँ से ये बात बिल्कुल पता है कि वह पॉइंट क्या है, न्यूट्रल पॉइंट है। और जब कोई बिंदु न्यूट्रल होगा तो निश्चित रूप से वहां पर जो कुल मान है उसका मान क्या होगा, जीरो होगा। तो यहाँ पर हम उसके वैल्यू को, दोनों का विभव का निकाल के दोनों का योग को V one plus V two को जीरो के इक्वल कर दें और वहां से फिर हम क्या कर लेंगे, कैलकुलेट कर लेंगे। तो यहाँ पर आप देखो फार्मूला क्या यूज होता है, मैं नेक्स्ट स्लाइड में लिखता हूँ फार्मूला। तो विभव के लिए जो फार्मूला है बिंदु आवेश के लिए, सबसे पहले आपको बता चुका हूँ, कोई भी क्वेश्चन हो आपको पहले फार्मूला देखना है कि इसमें कौन सा फार्मूला वर्क करेगा, कौन सा फार्मूला यहाँ काम करेगा। ठीक है, तो विभव का फार्मूला होता है V equal to one upon four pi epsilon naught Q upon R, ये इसका फार्मूला होता है। बिंदु आवेश से आर दूरी पर स्थित किसी बिंदु पर विभव का मान होता है one upon four pi epsilon naught Q upon R.
अब इस फार्मूला को हम यदि यहाँ पर अप्लाई करें तो वी वी ए और वी बी दोनों बिंदु पर अलग अलग विभव का मान हम निकाल सकते हैं। तो इस फार्मूला से वी ए, यदि हम इस फार्मूला को यूज करके वी ए का मान निकालें तो वी ए इक्वल टू हो जाएगा one upon four pi epsilon naught, और आवेश का मान तो यहाँ पर हमको दिया हुआ है देखो, तो आवेश के मान को हम पुट कर देते हैं। ए पर आवेश five into ten to the power minus eight, तो सीधा वैल्यू पुट करें अपन five into ten to the power minus eight और अपान डिस्टेंस, डिस्टेंस को हमने एक्स माना है तो एक्स स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। उस बिंदु पर दूरी को हमने एक्स माना है, सॉरी ओनली एक्स ना, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता में एक्स स्क्वायर होता है यहाँ पर केवल, तो कितना हो जाएगा ये एक्स हो जाएगा। इस प्रकार से हम इसका वैल्यू क्या रख दें, एक्स रख दें, क्लियर। इसी तरह से यदि हम वी बी निकालना चाहें तो वी बी इक्वल टू क्या हो जाएगा, one upon four pi epsilon naught, और इसका जो वैल्यू है वह कितना है, minus three into ten to the power minus eight, और अपान ये दूरी कितना है, सिक्सटीन माइनस एक्स, ये है। अब हमको मालूम है कि चूंकि वह संतुलन की स्थिति है, वह संतुलन का बिंदु है, तो संतुलन का बिंदु होने का मतलब दोनों का योगफल क्या होगा, जीरो होगा, माने वी ए प्लस we का वैल्यू जीरो होगा, ठीक है। तो दोनों का मान कर रख दें यहाँ पर, इसलिए संतुलन में यदि हम संतुलन की कंडीशन की बात करें तो जब कोई भी चीज संतुलन में होता है इसका मतलब दोनों तरफ से लगने वाला बल या दोनों कंडीशन में पोजीशन में क्या होता है, वो जीरो होता है। तो यहाँ पर संतुलन में V A plus V B zero होगा, V A plus V B का जो मान है शून्य के बराबर होगा। वी ए का मान यहाँ से हम पुटअप कर दें one upon four pi epsilon naught five into ten to the power minus eight होगा और अपान एक्स, और यहाँ पर देखो प्लस इसका वैल्यू क्या है, माइनस में होगा क्योंकि यहाँ पर माइनस थ्री है, तो ये हो जाएगा minus one upon four pi epsilon naught three into ten to the power minus eight upon sixteen minus x ये होगा और दैट इक्वल टू जीरो. अब यहाँ से जो कॉमन वैल्यूज हैं ये कॉमन वैल्यूज को बाहर निकालो और उसको राइट साइड में ट्रांसफर करके जीरो कर दो। क्या क्या ट्रांसफर है, one upon four pi epsilon naught common है, ये कॉमन है, ten to the power minus eight common है, ten to the power minus eight common है। जो दोनों में कॉमन है उसको बाहर किया और डायरेक्ट हम लिखते हैं राइट साइड में ट्रांसफर करके उसको हमने जीरो के साथ मल्टीप्लाई करके जीरो कर दिया। ओके, दैट इंप्लाइज यहाँ से वैल्यू हमको क्या मिल जाएगा, यहाँ से मिल जाएगा फाइव अपॉन एक्स और प्लस इंटू माइनस माइनस हो जाएगा और वहां से मिलेगा अपने को three upon sixteen minus x equal to zero. Minus को उधर ट्रांसफर कर दें तो दैट इंप्लाइज ये हो जाएगा फाइव अपॉन एक्स इक्वल ये हो जाएगा three upon sixteen minus x equal to zero. Sorry, अब तो बराबर कर दिया इस तरह से। अब देखो यहाँ पर यदि हम क्रॉस मल्टीप्लीकेशन कर दें, क्रॉस मल्टीप्लीकेशन कर दें तो क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करने के बाद क्या मिलेगा, यहाँ से मैं अलग से लिखता हूँ यहाँ पर दैट इंप्लाइज, यहाँ से ध्यान देना, ये हम मल्टीप्लाई कर लेते हैं किसका, थ्री का, एक्स के साथ में। तो थ्री का एक्स के साथ में मल्टीप्लाई करेंगे कितना हो जाएगा थ्री एक्स, और सिक्सटीन और इसका मल्टीप्लाई कर दें, ठीक है, तो यहाँ पर कितना हो जाएगा eighty minus five x, eighty minus five x. That implies five x को इधर ट्रांसफर करें तो पाँच तीन कितना हो जाएगा आठ, एट एक्स इक्वल टू एट्टी ये मिल जाएगा, eight x equal to eighty मिल जाएगा। और दैट इंप्लाइज, दैट इंप्लाइज यहाँ से एक्स इक्वल टू डिवाइड करेंगे तो टेन मिलेगा, टेन सेंटीमीटर। इसका मतलब क्या हुआ, हमारा आंसर क्या कहता है कि ए से, ए से उसका जो डिस्टेंस है एक्स का वैल्यू वो कितना होगा, सिक्सटीन होगा, ए सॉरी टेन होगा। लेकिन यदि हमको क्वेश्चन में बी से बोल दे, फ्रॉम बी बोल दे, तो बी से बोलेगा तो क्या करेंगे अपन, सिक्सटीन माइनस एक्स, मतलब दस को माइनस कर देंगे एक्स के वैल्यू को रख के, तो वहां से कितना हो जाएगा, छह मीटर हो जाएगा। तो प्रश्न को आप ध्यान में रखना, ये जो दूरी है, ये जो दूरी है कहाँ से दूरी है, ए से दूरी है। यदि बी से दूरी निकालें तो बी से दूरी यहाँ पर कितना हो जाएगा, यहाँ आंसर के पास से लिख देता हूं मैं कि मान लो हमको बी से दूरी निकालना है, ये इसका बी से दूरी है, तो यहाँ पर जो आंसर आया है ए से दूरी, ए से दूरी दस सेंटीमीटर आया है, लेकिन एग्जाम में यदि हमको बी से दूरी पूछ दे, यहाँ थोड़ा अलर्ट रहना, तो बी से दूरी पूछ दे तो कितना हो जाएगा, ये सिक्सटीन माइनस एक्स हो जाएगा, और सिक्सटीन माइनस एक्स मतलब sixteen minus ten equal to six centimetre हो जाएगा। इस प्रकार से देखो यहाँ पर दो आंसर अपने को मिलेगा, यदि ए से दूरी बोलेगा तो टेन सेंटीमीटर और यदि हमको बी से दूरी बोलेगा तो सिक्स सेंटीमीटर। तो टेन सेंटीमीटर और सिक्स सेंटीमीटर ये इसके दो आंसर हो जाएंगे, जैसा क्वेश्चन में बोलेगा वैसा आंसर देना है। ओके, तो ये हमारा क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, और ये क्वेश्चन नंबर फर्स्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, ये ध्यान में रखना। ओके, चलें नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलें। अब देखो दूसरा नंबर का क्वेश्चन हमारा, दूसरे नंबर के क्वेश्चन के स्टेटमेंट को ध्यान से पढ़ो, दूसरे नंबर के क्वेश्चन के स्टेटमेंट ध्यान से पढ़ो। यहाँ पर देखो ये सेकंड नंबर क्वेश्चन, टेन सेंटीमीटर भुजा वाले एक समषटभुज, एक हमारे पास समषटभुज है, ठीक है, रेगुलर हेक्सागन है, और इसके प्रत्येक शीर्ष पर फाइव माइक्रोकूलाम का आवेश है। इसके जो कॉर्नर्स हैं, अभी चित्र बनाएंगे तो समझ में आएगा। षटभुज के केंद्र पर विभव की गणना कीजिए, ठीक है, या परिकलित कीजिए। तो ये, ये किस तरह से होगा, देखो सबसे पहले हम समषटभुज बना लेते हैं। चलिए स्ट्रेट लाइन से ही बनाना पड़ेगा मुझे, कोई बात नहीं। हम्म, समषटभुज बना लें। ये वन अंदाज से बना रहा हूं मैं, टू ये सपोज छोटे, थोड़ा बहुत छोटे बड़े इनकी भुजाएं हो गई, समषटभुज जैसे तो नहीं लग रहा है, छोटी बड़ी भुजाएं हो गई है ना, लेंथ पर लेके मैंने नहीं किया। चलो इसको मान लो आप समषटभुज। अब ये समषटभुज के बारे में क्या बताता है कि इसके प्रत्येक कॉर्नर पर, इसका हम नाम लिख लेते हैं समषटभुज का। मान लो इसका नाम है, इस बिंदु का नाम ए है, ए बी सी डी ई और एफ, ये समषटभुज है। अब इसके सेंटर, तो इसके सेंटर क्या होता है, इसके सेंटर ज्ञात करने के लिए हम अपोजिट डायगोनल्स को इसको मिलाएंगे, इसके विकर्ण को, तो ये <coughs> सॉरी परफेक्ट नहीं बना, इसलिए लाइन एक दूसरे को सही जगह में इंटरसेक्ट नहीं कर रहे हैं। आप मान लो यहाँ पर सभी लाइन एक दूसरे को इंटरसेक्ट किए हैं, यदि ये परफेक्ट बनता तो इनके जो कटान बिंदु है वो उभयनिष्ठ होता। ठीक है, एक मिनट, चलिए ठीक है, थोड़ा सा कंसीडर कर लेते हैं पॉइंट को सेम, है ना, ए बी सी डी और ई, ये सपोज इसका सेंटर है। क्या है, सभी ज्यामितीय आकृतियां परफेक्ट होती हैं यदि वो सही बनाया गया है तभी, मतलब यहाँ पर आता है एक्चुअल में इसका जो डिस्टेंस है वो सही रेगुलर हेक्सागन होता तो यहाँ पर आता वो, बिल्कुल वो तो उसके सारे प्रिंसिपल परफेक्ट होते हैं। इसको मैं बनाता हूँ, देखिए सेंटर तो एक सेंटर तो सही जगह में होना चाहिए, ए बी सी डी। चलिए सेंटर तो हमको, क्योंकि सेंटर यहाँ पर इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये सेंटर है ओ। अब इस केंद्र पर क्या करना है, हमको विभव की गणना करना है। सेंटर ओ पर इसके विभव का गणना करना है। प्रत्येक कॉर्नर पर जो आवेश है वो फाइव माइक्रोकूलाम है, जितना भी कॉर्नर है सभी पर। मान लो ये कॉर्नर है तो यहाँ पर आवेश का जो मान है वह फाइव माइक्रोकुलाम है। अब यहाँ पर देखो रेगुलर हेक्सागन की खासियत क्या होती है, इसके प्रत्येक भुजा की लंबाई 10 सेंटीमीटर है, तो ये 10 सेंटीमीटर है। तो रेगुलर हेक्सागन में या सम षट्भुज में होता क्या है कि इसका जो केंद्र है उससे जो भुजाएं बनती हैं ये एक जो होता है वह समबाहु त्रिभुज होता है। इसकी विशेषता ये होती है कि इसका जो प्रत्येक पार्ट है ये समबाहु त्रिभुज होगा, ये भी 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 होगा, मतलब वास्तव में छह समबाहु त्रिभुज के रूप में वो बढ़ता है। ठीक है, ये इस क्वेश्चन का खासियत, इसीलिए क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। तो छह यहाँ पर समबाहु त्रिभुज इक्विलेटरल ट्रायंगल यहाँ पर सिक्स बनेंगे और इस प्रकार से विभव की गणना करने के लिए हमको छह बार इसका यूज करना पड़ेगा। तो चलिए हम इसका गणना स्टार्ट करें और आपको यहाँ पर मैं बता दूं कि विभव निकालने का जो फार्मूला हम यूज करते हैं वही फार्मूला यूज होगा ना। <coughs> सॉरी, इसका जो फार्मूला है V equal one upon four pi epsilon naught Q upon R, ये फार्मूला यूज होगा। तो हर पॉइंट पर यदि हम विभव निकालना चाहें, ए पर निकालना चाहें, बी पर निकालना चाहें, सी पर निकालना चाहें, सभी पॉइंट पर यदि हम अलग अलग विभव की गणना करना चाहें तो six time V A, V B, V C ऐसा लिख सकते हैं। लेकिन यदि आपको बार बार उसको कैलकुलेशन नहीं करना है लेंदी, तो आप डायरेक्ट भी उसके वैल्यू को लिख सकते हैं V A, V B, V C का। ठीक है, इस प्रकार से सारे सभी वैल्यू को हम क्या करें, एक साथ यदि लिखना चाहें तो यहाँ पर हम उसको शो कर सकते हैं। चलिए, तो यहाँ पर लिखें वी ए, या टोटल लिख लेते हैं V, V naught. V naught मतलब कहाँ पर, केंद्र पर विभव। तो केंद्र पर विभव we not है तो सबके योगफल के बराबर होगा। क्या होगा, V A plus V B plus V C plus V D plus V E plus V, बस इतने हो गए। One two three four five, V A, V B, V C, V D, दो बार डी लिख लिया, सिक्स पॉइंट होंगे ना भाई, A B C D E और ये एफ, ये सिक्स पॉइंट्स होंगे। तो V A plus V B plus V C plus V D plus V E plus V F, इतना हमने इसका वैल्यू को लिख लिया। क्लियर यहाँ तक सबको? तो अलग अलग कॉर्नर्स पर जो इसके विभव है उसका मान हमने यहाँ पर लिखा। अब इसके वैल्यूज को पुट करेंगे इस फार्मूला की सहायता से, that equal तो वी ए का वैल्यू कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा one upon four pi epsilon naught और क्यू, तो क्यू का मान यहाँ पर सब का मान कांस्टेंट है, अभी उसको मैं क्यू के ही फॉर्म में लिख देता हूँ। तो इसको मैंने लिख दिया क्यू और अपान आर, जो आर का वैल्यू क्या है देखो ओ ए, यहाँ पर आर का वैल्यू क्या होगा, ओ ए होगा।
ये होगा प्लस। अब यहाँ पर देखो इसका भी वैल्यू इस प्रकार से हम पुट कर दें वी बी का, तो one upon four pi epsilon naught Q upon O B होगा प्लस इस तरह से होगा। इसी तरह से नेक्स्ट का हम वैल्यू को लिखें तो one upon four pi epsilon naught Q upon O C होगा plus one upon four pi epsilon naught Q upon O D plus one upon four pi epsilon naught Q upon O E और plus one upon four pi epsilon naught Q upon O F, इस तरह से होगा। तो पूरे हमने सिक्स वैल्यूज को यहाँ पर पुटअप कर दिया। लेकिन यहाँ पर आप चित्र से देखो कि यहाँ पर सब O A, O B, O C, O D सब आपस में बराबर होते हैं। मतलब एक्चुअल में यहाँ पर ओ ए बराबर ओ बी बराबर ओ सी बराबर ओ डी बराबर ओ ई बराबर ओ एफ और जो कि दिया हुआ है दस सेंटीमीटर, ये क्वेश्चन में हमको दिया हुआ है। तो चूंकि सभी भुजाओं का लंबाई समान है, समबाहु त्रिभुज है, तो सबको हम ओ ए ओ ए लिख सकते हैं या सबको भी लिख सकते हैं, बराबर है। तो आवेश तो समान है ही, दूरी भी समान हो रहा है, तो सबके समान होने पर इसको छह वैल्यू एक साथ समान है तो छह गुना लिख सकते हैं, ठीक है। तो दैट इंप्लाइज इसको हम इस तरह से डायरेक्ट में लिख दूं तो वी ए ओ इक्वल टू हो जाएगा सिक्स इंटू, क्योंकि छह बार सेम वैल्यू ऐड हो रहे हैं तो छह गुना लिख सकते हो आप। तो six into one upon four pi epsilon naught Q upon O A लिख सकते हैं, क्योंकि सब आपस में बराबर हैं। दैट इक्वल अब ये हो जाएगा six into nine into ten to the power nine into, अब आवेश का मान कितना दिया हुआ है देखो, यहाँ पर आवेश का मान दिया है फाइव माइक्रोकुलाम। फाइव माइक्रोकुलाम को कुलाम को में चेंज कर लें तो five into ten to the power minus six और दूरी यहाँ पर टेन सेंटीमीटर दिया है तो ten into ten to the power minus two. अब भाई इसको सॉल्व करना है और सॉल्व करने के बाद इसको हमको वैल्यू को लिखना है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या क्या हो जाएगा देखो, यहाँ पर मैं कैंसिल आउट करूँ तो फाइव टू जा पाँच दूनी दस और टू थ्री जा ये हो जाएगा। इसके बाद क्या हो जाएगा, अब इसको सबको मल्टीप्लाई करें तो नौ तिया सत्ताईस, ठीक है, ये हो गया ट्वेंटी सेवन और into twenty seven into ten to the power, यहाँ पर देखो ये माइनस टू जाके इसके साथ में प्लस होगा तो माइनस फोर हो जाएगा और minus four nine minus four मतलब ये हो जाएगा फाइव, ये दैट इक्वल इसको हम लिख सकते हैं two point seven into ten to the power six, ये इसका वोल्ट, इतना वोल्ट क्या होगा इसका आंसर होगा, ठीक है। तो इसका आंसर कितना आ जाएगा two point seven into ten to the power six volt.
क्लियर? तो इस क्वेश्चन का मेन कॉन्सेप्ट यही है को जो रेगुलर हेक्सागन है, जो समषटभुज है, तो समषटभुज के छयों कॉर्नर पर जो आवेश होंगे वो सब पर विभव समान होगा, क्योंकि सब में आवेश समान है। हाँ, इसमें यदि आवेश अलग अलग होते तो आवेश अलग अलग होते तो यहाँ पर ये जो वैल्यू है, थोड़ा ध्यान रखना ना यहाँ पर बात को, यदि सभी कोनों में छह अलग अलग आवेश रखे हों, जैसे यहाँ पर बोला है फाइव माइक्रोकूलाम सभी कॉर्नर पर है, उसके जगह बोल देता कि ए में अलग है, बी में अलग है, सी में अलग है, तब यहाँ पर ये जो क्यू का वैल्यू हम लिखे हैं ये सब क्यू का वैल्यू बदल जाता, लेकिन ये कभी नहीं बदलने वाला। ए ओ ए ओ बी ओ सी ये कभी नहीं बदलने वाला। क्यों नहीं बदलने वाला? क्योंकि समषटभुज है, मतलब इनकी भुजाओं की लंबाइयां तो समान रहेंगे ही रहेंगी, ठीक है, तो उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो पूरा आपको आवेश पर बेस्ड है, कॉर्नर पर सेम है, तो छह का गुणा कर दो। ओके, चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखें। ये हमारा अगला क्वेश्चन, थर्ड नंबर का क्वेश्चन। ये क्वेश्चन देखो, सिक्स सेंटीमीटर की दूरी पर, सिक्स सेंटीमीटर की दूरी पर अवस्थित दो बिंदु आवेशों ए एवं बी पर दो आवेश टू माइक्रोकूलाम और माइनस टू माइक्रोकूलाम पर रखे हैं। एक्चुअल में इसके सभी क्वेश्चन बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड हैं, बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है। एनसीईआरटी का प्रॉब्लम है, आपको मैं कई बार बताता हूं कि इसमें क्वेश्चन धीरे धीरे डिफिकल्ट और कॉन्सेप्चुअल होते हैं, इसकी प्रैक्टिस बहुत जरूरी है आपको, ठीक है। तो आपका बेस बहुत स्ट्रांग होगा। निकाय के समविभव पृष्ठ की पहचान कीजिए। तो निकाय का समविभव पृष्ठ का हमको पहचान करना है, आइडेंटिफाई करना है कि जो इक्विपोटेंशियल सरफेस होता है वह क्या होता है, ठीक है। तो इक्विपोटेंशियल सरफेस किस प्रकार से होता है, जहां पर विभवांतर या विभव शून्य हो, तो निकाय के समविभव पृष्ठ की पहचान क्या करना है, एक में प्लस टू माइक्रोकुलाम है, एक में माइनस टू माइक्रोकुलाम है, और समविभव पृष्ठ पर विभव व विभवांतर शून्य होता है, तो, तो ऐसे जीरो हो जाएगा, ठीक है। ये बहुत टाइम पास क्वेश्चन है। तो जैसे हम ए को देखें, पहले पार्ट में हम ए को देखें तो यहाँ पर देखो जो विभव का मान होगा, वी ए का जो मान होगा या वी बी का मान, दोनों के लिए अलग अलग मैं डायरेक्ट लिख देता हूँ पहले। तो वी ए बराबर one upon four pi epsilon naught कितना टू, तो डायरेक्ट लिखता हूँ two into ten to the power minus six upon R. छः सेंटीमीटर की दूरी पर रखे हैं तो कितना लिख लिए अपन, six into ten to the power minus two. ये छः सेंटीमीटर की दूरी पर रखे हैं तो six into ten to the power minus two, ये वैल्यू हम पुट अप कर दिए, ठीक है। अब यहाँ पर देखो, छह दूरी पर अवस्थित बिंदु आवेशों पर रखे हैं, निकाय के समपृष्ठ की पहचान कीजिए। अच्छा, समविभव पृष्ठ कहाँ पर होगा, उसको ठीक मिड पॉइंट में होगा।
समविभव पृष्ठ उसके ठीक मध्य बिंदु पर होगा। ठीक है, मिड पॉइंट पर लेंगे, चित्र बनाने का जरूरत नहीं है, आप समझ गए होंगे। अभी एक क्वेश्चन ऐसे बताया हूं मैं, एक आवेश ए है, एक आवेश ये है, यदि इनका बीच का दूरी सिक्स सेंटीमीटर है तो ठीक मिड पॉइंट इधर थ्री सेंटीमीटर होगा, इधर भी थ्री सेंटीमीटर होगा, क्योंकि दोनों में क्या है, आवेश का मान समान है। इसमें जितना प्लस आवेश है उतना उसमें क्या है, माइनस आवेश है, इसलिए दोनों में आवेश का मान समान होगा। तो यहाँ पर हम इसको थ्री लिख सकते हैं, मिड पॉइंट है इसलिए, तो हो जाएगा थ्री इंटू, और दूसरे के लिए लिखें वी बी, तो वी बी इक्वल टू हो जाएगा one upon four pi epsilon naught. अब वहां पर देखो उसका वैल्यू कितना है, माइनस टू माइक्रोकूलाम है, तो हो जाएगा minus two into ten to the power minus six upon three into ten to the power minus two ये होगा। अब यहाँ पर आप देखो, चूंकि समविभव पृष्ठ पर कुल विभव की हम बात करते हैं, तो यहाँ पर विभव V का जो वैल्यू होगा वो V A plus V B होगा, V A plus V B होगा। तो V और वी बी के वैल्यू यदि हम यहाँ पर पुट कर दें तो क्या हो जाएगा, ये one upon, time pass question है, इसमें कुछ नहीं है, two into ten to the power minus six upon three into ten to the power minus two, और इसका वैल्यू माइनस में है, तो इसका वैल्यू माइनस में है तो माइनस में पुट कर देंगे तो क्या हो जाएगा, one upon four pi epsilon naught two into ten to the power minus six upon three into ten to the power minus two. इसको मैं जानबूझ के सॉल्व नहीं कर रहा हूँ, क्यों नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि दोनों आपस में कट जाएंगे। ठीक है, तो ये वैल्यू इस वैल्यू के साथ में कट जाएगा और इस तरह से इसका जो वैल्यू है कितना आ जाएगा, जीरो। तो समविभव पृष्ठ का पहचान यही है कि वो सेंटर पर होगा और वहां पर कुल विभव का मान शून्य होगा। ठीक है, दूसरा क्या बोलता है, इस पृष्ठ के प्रत्येक बिंदु पर विद्युत क्षेत्र की दिशा क्या होगी। तो इस पृष्ठ के प्रत्येक बिंदु पर, इस पृष्ठ के प्रत्येक बिंदु पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता की दिशा क्या होगी। तो दिशा क्या होगी, हम्म, एक दूसरे के विपरीत होगी। इसको इस तरह से समझ सकते हैं, न्यूट्रल पॉइंट से होकर जाने वाला एक्सिस, एक आवेश ये है, दूसरा आवेश ये है। अभी हमने देखा कि इनका जो उदासीन बिंदु है वो यहाँ पर है, सेंटर पर है, तो ये इसका न्यूट्रल पॉइंट है ओ, सेंट्रल पॉइंट ओ है। तो यहाँ पर ये जो बिंदु है ओ, यहाँ से जो हो, होकर जाने वाली रेखा है, मतलब यहाँ से जो होकर जाने वाली रेखा होगी, ये मैंने ड्रा कर दिया, ये होगी, क्योंकि उदासीन बिंदु ओ है समविभव पृष्ठ में, तो उससे होकर जो जाने वाली जो रेखा होगी ये रेखा होगी, और इस प्रकार से इसकी जो दिशा है ये इसके साथ में 90 डिग्री बनाते हुए होगी, क्योंकि ये इसका न्यूट्रल पॉइंट का ये उदासीन अक्ष है, और उदासीन अक्ष हमेशा क्या होता है, अक्ष पर लंबवत होता है, तो इसकी दिशा क्या होगी, 90 डिग्री बनाते हुए होगी, ठीक है, ये इसका डायरेक्शन है। चलिए ये बी पार्ट का आंसर है, कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है। नेक्स्ट देखो question number four, question number four का स्टेटमेंट क्या कहता है, देखो 12 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक गोली चालक के पृष्ठ पर, 12 सेंटीमीटर का त्रिज्या का एक गोली चालक है, ठीक है, गोली चालक के कारण विभव की गणना का फार्मूला हमको याद है। आप लोग फार्मूला को प्रॉपर प्रिपेयर करने के बाद ही न्यूमेरिकल करना, तो आपको अच्छा समझ में आएगा। के पृष्ठ पर 1.6 point six into ten to power minus seven coulomb का आवेश का एक समान रूप से वितरित है, गोले के अंदर, गोले के बाहर और गोले से 18 सेंटीमीटर पर अवस्थित किसी बिंदु पर वैल्यू क्या होगा। तो हमने गोले के कारण विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का जो पढ़ाई किया है उसके तीन कंडीशन हमने ऑलरेडी फार्मूला डिराइव करते समय पढ़ा है। एक बार यहाँ पर हम एक गोला बना देते हैं, ये एक गोला है और इस गोले की त्रिज्या जो भी दिया है वो हम यहाँ पर लिख लेते हैं। 12 सेंटीमीटर त्रिज्या का गोला है, तो ये गोला चित्र आप जरूर बना लिया करो, उससे आपको टोटल आइडिया मिलता है। 12 सेंटीमीटर। अब इसके बाद बोला है तीन कंडीशन में, ठीक है, तो तीनों कंडीशन पर हम इसके विभव की गणना करते हैं, जिसमें सबसे पहला केस है, पहला केस ए क्या है, गोले के अंदर, गोले के अंदर। तो आप देखो गोले के अंदर मैं आपको कॉन्सेप्ट समझाते समय बताया था कि गोले के अंदर आवेश नहीं होता, गोले का जो आवेश है वह केवल उसके पृष्ठ पर वितरित होता है, गोले के अंदर कोई आवेश नहीं होता। तो यहाँ पर क्या होगा, गोले के अंदर Q का वैल्यू जीरो है, आवेश का मान शून्य होगा। तो आवेश का मान शून्य होने के कारण, ठीक है, बिंदु पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता क्या होगा, जीरो होगा। तो Q zero होगा, देयरफॉर E भी क्या होगा यहाँ पर, जीरो होगा। चूंकि Q zero होता है तो E भी जीरो होगा। आवेश के शून्य होने के कारण विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का मान भी शून्य होगा। चलिए सेकंड कंडीशन में पढ़े हम। सेकंड कंडीशन में हमको क्वेश्चन में क्या बोला है देखो, सेकंड कंडीशन में बोलता है पृष्ठ पर, मतलब यदि हम पृष्ठ पर चले आए तो ये पृष्ठ का बिंदु है, तो पृष्ठ पर चले आएंगे तो आर का मान कितना हो जाएगा, 12 सेंटीमीटर हो जाएगा, ठीक है, आर का मान 12 सेंटीमीटर हो जाएगा और 12 सेंटीमीटर के वैल्यू को हम यहाँ पर पुट करके सॉल्व कर लेंगे। तो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का फार्मूला क्या होता है देखो, सबसे पहले हम फार्मूला लिख लें। विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का फार्मूला होता है E इक्वल टू गोले के लिए one upon four pi epsilon naught Q upon R square, ये होता है। अब यहाँ पर इसके मान को भरें तो that equal nine into ten to the power nine into आवेश का मान कितना दिया हुआ है क्वेश्चन में, आवेश दिया है one point six into ten to the power minus seven, one point six into ten to the power minus seven coulomb में दिया तो चेंज करने की जरूरत नहीं है। और आर स्क्वायर तो 12 सेंटीमीटर बोला है तो 12 गुणी 10 की घात ऋण दो मीटर में चेंज करेंगे और इसका क्या होता है, स्क्वायर होता है, इस तरह से। अब इसको हम सॉल्व करेंगे, that equal nine into ten to the power nine into one point six into ten to the power minus seven, इसको हम लिख लें तो twelve into twelve into ten to the power minus two into ten to the power minus two, square है इसलिए। अब इसको आप लोग सॉल्व करना और सॉल्व करके फिर इसको आंसर करना, ये सब आपको सॉल्व करना आना चाहिए ना। जैसे यहाँ पर तीन तिया नौ, तीन चौक बारह, इस तरह से आप सॉल्व करोगे। फिर और कोई कट रहा है चार चौक सोलह, ये फोर, तो ये हो जाएगा जीरो पॉइंट फोर पर कैंसिल आउट हो जाएगा। इस तरह से इसको सॉल्व करके आप टेन के पावर में सॉल्व करके इसको कर लेना। ये टेन का पावर माइनस सेवन और टेन का पावर नाइन को सॉल्व करोगे, ten to minus two, ten minus two को सॉल्व करोगे। ये सिंप्लीफाई करना आप खुद से शुरू करो। तो इसको जब सॉल्व करोगे तो इसका फाइनल आंसर NCERT में जो आता है मैं बता देता हूँ, और उसको आप सिंप्लीफाई कर लेना, ठीक है। इसका आंसर आ जाएगा, सब कट जाते हैं इसमें, बारह चार तिया बारह, ये भी कट जाएगा, मतलब दस की घात पाँच न्यूटन पर कूलाम। ये आएगा one into ten to the power five newton per coulomb, ये इसका आंसर होगा, ठीक है। यहाँ पर बहुत ओरल है, चार तिया बारह और यहाँ भी बारह है तो वहाँ पर दस हो जाएगा। यहाँ पर दस का घात चार होगा, चार के बाद यहाँ से आप इसको माइनस करोगे, यहाँ से माइनस करोगे, ये इसके साथ सॉरी प्लस होगा तो नौ चार तेरह हो जाएगा, उसमें से सात को घटाओगे एक जीरो इसका, तो दस की घात पाँच आ जाएगा। तो ये इसका बी का पार्ट हुआ। अब सी पार्ट में क्या बोलता है देखो, सी पार्ट में बोलता है गोले के बाहर। सी पार्ट में बोलता है हमारा गोले के केंद्र से 18 सेंटीमीटर दूर, मतलब गोले के केंद्र से यदि हम 18 सेंटीमीटर दूर चले जाएं, ये केंद्र से मान लो 18 सेंटीमीटर दूर चले जाएं, तो इस बिंदु पर चले आएंगे तो आर का मान कितना हो जाएगा, ये 18 सेंटीमीटर हो जाएगा। तो अब हम आर का वैल्यू को 18 सेंटीमीटर पुट अप कर देंगे। बहुत आसान है, डायरेक्ट क्वेश्चन है, सिर्फ गणना करना आपको आना है और कुछ नहीं, ठीक है। तो सी पार्ट में जो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का मान होगा वो कितना होगा देखो, E equal nine into ten to the power nine और इंटू आवेश वही है 1.6 point six into ten to the power minus seven और अपान ये 18 into ten to the power minus two का होल स्क्वायर। यहाँ पर जो 12 वैल्यू हम पुट करे थे 12, क्योंकि सरफेस पर था, अब हम चले आए गोले के बाहर, तो गोले के बाहर दूरी 18। टोटल गणना पर आधारित क्वेश्चन है, बोरिंग है, मतलब कुल मिला के इसमें कोई बहुत डिफिकल्ट कॉन्सेप्ट नहीं है, केवल फार्मूला का डायरेक्ट यूज हो रहा है ना। तो ये हो जाएगा 18 into eighteen into ten to the power minus two into ten to the power minus two. ये आप सॉल्व कर लेना, सिंप्लीफाई कर लेना इसको। इसको सॉल्व करने के बाद बुक में इसका आंसर आया हुआ है 4.4 point four into ten to the power four, four point four into ten to the power four newton, sorry ये न्यूटन पर कूलम। तो ये तीन कंडीशन कुल मिला के क्वेश्चन किस फार्मूला पर था, किसी आवेशित गोले के केंद्र पर, पृष्ठ पर और पृष्ठ से बाहर, ये आपने विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का फार्मूला डिराइव किया है, डायरेक्ट फार्मूला, बस आपको गणना करना है मान को भर के, ठीक है। बहुत ही आसान क्वेश्चन। चलिए अगला क्वेश्चन देखें हम। अब यहाँ पर से जो क्वेश्चन है 2.5 से, ये कैपेसिटर पर बेस्ड क्वेश्चन है। ये जो क्वेश्चन है ये संधारित पर है। वैसे इस चैप्टर में जितने भी क्वेश्चन हैं 99% क्वेश्चन केवल गणना पर आधारित है। बस आपको प्रॉपर फार्मूला याद रहना चाहिए कि कौन से क्वेश्चन में कौन सा फार्मूला लगेगा, वैल्यू को पुट करना है और आपको सिर्फ गणना करना है, उससे ज्यादा कुछ नहीं करना है, ठीक है। चलिए यहाँ पर देखिए, एक समांतर पट्टिका संधारित्र जिसकी पट्टिकाओं के बीच वायु भरा है की धारिता 8 पिकोफैराड है। 1 picofarad equal to ten to the power minus twelve, दस की घात ऋण बारह फैराड होता है। यदि पट्टिकाओं के बीच की दूरी को आधा कर दिया जाए, अब क्या है, दोनों पट्टिकाओं के जो बीच की दूरी है उसको आधा कर दिया जाए और इनके बीच के स्थान में सिक्स परावैद्युतांक का एक पदार्थ भर दिया जाए। बीच की दूरी को आधा कर दिया और इनके बीच में जो जगह बचा हुआ है उस जगह में सिक्स परावैद्युतांक का पूरा पदार्थ भर दिया, पूरा का पूरा पदार्थ उसमें भर दिया, ठीक है, इस प्रकार से। तो इसकी धारिता क्या होगी? ये बढ़िया क्वेश्चन है, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है ये। देखो तो सबसे पहले हम यहाँ पर देखें, चाहे तो हम दिया है लिख सकते हैं, वैसे बहुत ज़्यादा यहाँ पर वेरिएबल नहीं है। तो एक समांतर पर संधारिता जिसकी पट्टिकाओं की धारिता के बीच वायु है कि धारिता दिया है, यहाँ पर धारिता दिया है, अब बीच की दूरी को आधा कर दिया जाए तो भाई सबसे पहले तो हमको सबसे पहले हमको क्या करना पड़ेगा, दूरी निकालना पड़ेगा, क्योंकि दूरी को आधा करने के बाद जो बात बोला है उसके पहले हमको क्या होगा, दूरी का वैल्यू फाइंड करना होगा, ठीक है। चलिए तो यहाँ पर दूरी अपन निकालें किससे वायु या निर्वात भरा है। तो फार्मूला क्या है अपने पास, समांतर प्लेट संधारित्र का formula C naught equal to A epsilon naught upon D. ये होता है समांतर प्लेट संधारित्र की धारिता जब उसके बीच में वायु या निर्वात भरा हो। तो धारिता का मान हमको क्वेश्चन में दिया हुआ है कितना, one pico farad, eight pico farad. तो मान को भर दें हम eight pico farad, that implies eight pico farad मतलब eight into ten to the power minus twelve ये हो जाएगा, eight into ten minus twelve हो जाएगा, दैट इक्वल टू ए। तो पट्टिकाओं की दूरी आधी कर दी जाए, ए का वैल्यू नहीं दिया हुआ है, चलो इसका बिना वैल्यू निकाले, ए चूंकि ए का मान नहीं दिया ऐसी रहने दो, ए एप्सिलॉन not upon D रहने दो, ये इसका वैल्यू हो गया। बहुत टेक्निकल क्वेश्चन है, थोड़ा ध्यान से समझना। अब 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 क्वेश्चन सेकंड नंबर कंडीशन में क्या कहता है, ये तो पहला कंडीशन हो गया। सेकंड नंबर में कंडीशन में बोलता है कि उनके बीच की दूरी को आधा कर दिया जाए और उनके बीच में एक परावैद्युतांक का पदार्थ भर दिया जाए। तो परावैद्युत पदार्थ का मान भर रखने पर मान लो उसको वैल्यू बोल दिया मैं सी के, सी के मतलब के परावैद्युतांक को भरने पर, या हम सी डैश कर सकते हैं। तो सी डैश इक्वल टू हो जाएगा ए एप्सिलॉन not और इंटू के, क्योंकि के परावैद्युतांक का पदार्थ भरा गया तो के का उसके साथ मल्टीप्लीकेशन हो जाएगा। अब उसके बीच की दूरी मान लो उस कंडीशन में डी डैश हो गया, और बाद में बोला है कि वो जो डी डैश है वह पहली दूरी का आधा है, तो डी बाई टू उसका वैल्यू को पुटअप कर देंगे। तो दैट इंप्लाइज, अच्छा क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है जिसमें कॉन्सेप्ट इंपॉर्टेंट होता है। तो सी डैश इक्वल टू क्या लिख सकते हैं हम इसको, इसको लिख सकते हैं ए एप्सिलॉन not और इंटू के का मान दिया हुआ है सिक्स, तो के का मान सिक्स दिया है, सिक्स भर देते हैं, और डी डैश का वैल्यू कितना हो जाएगा डी अपॉन टू। क्यों डी अपॉन टू, क्योंकि दूरी को आधा कर दिया गया है, तो डी बाई टू उसका वैल्यू को पुटअप कर दिए। दैट इंप्लाइज, आगे हम इसको सॉल्व करें तो सी डैश इक्वल टू यहाँ पर दो छः के साथ जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा तो ट्वेल्व हो जाएगा, और ट्वेल्व इंटू ये हो जाएगा A epsilon naught upon D, तो twelve into A epsilon naught upon D ये हो जाएगा, twelve into A epsilon naught upon D. और A epsilon naught upon D का वैल्यू हम पहले से निकाल के रखे हैं eight into ten to the power minus twelve, इसीलिए उसको मैं हल करने के लिए मना किया, ठीक है। चलिए अब इस मान को हम यहाँ पर भर देते हैं, तो उसके बाद हमको क्या मिल जाएगा, देखो यहाँ पर दैट इंप्लाइज, दैट इंप्लाइज नई धारिता C dash equal to twelve into twelve into इसका वैल्यू है eight into ten to the power eight into ten to the power minus twelve और अपान डी, ये इसका वैल्यू है, ठीक है। तो ना तो यहाँ पर एप्सिलॉन not का वैल्यू पुट कुछ नहीं करना पड़ा, सीधा ये वैल्यू को वहां पर हम ले जाके पुट अप कर दिए और अपान डी। अब क्वेश्चन में हमको पूछा, सॉरी डी का है पुट करेंगे, ए एप्सिलॉन not upon D का वैल्यू पूरा इतना हो गया, डी का है पुट करेंगे, इसका पूरा का वैल्यू हो गया इतना, ठीक है। अब बारह अट्ठे छियानवे, That implies C dash equal to 96 into ten to the power minus twelve, that implies C dash equal to, इसको 9.6 लिखें तो इसका 10 के पावर में एक ऐड हो जाएगा तो 11 फैराड ये इसका आंसर होगा। तो 9.6 point six into ten to the power minus eleven farad इसका आंसर होगा, ठीक है। या पिको फैराड में लिखना चाहो तो वहीं पर लिख सकते हो, 96 पर पिको फैराड मतलब एक ही है, यहाँ पिको फैराड में आंसर देना है तो 96 पिको फैराड, पिको फैराड करेंगे तो 10 के घात ऋण बारह को हटा देंगे, तो पिको फैराड में आंसर देना है तो इतना आएगा, और फैराड में आंसर देना है तो 9.6 point six into ten to the power minus eleven आएगा। जैसा भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में आता है तो ऑप्शन को देख के डिसीजन लेते हैं, और बोर्ड एग्जाम में आता है तो दोनों में से कोई भी आंसर हम निकाल सकते हैं, चाहे पिको फैराड में लिख दें चाहे माइक्रो फैराड में। ऐसा भी डेटा हमको पिको फैराड में ही दिया था। क्लियर? तो ये क्वेश्चन क्लियर सभी को। तो यहाँ से कैपेसिटर पर बेस्ड क्वेश्चन हमारा स्टार्ट हो रहा है, कैपेसिटर पर। इस तरह से एनसीईआरटी में कलेक्शन बहुत अच्छा है, वो प्रॉपर एक एक टाइप के क्वेश्चन को एक जगह, मतलब रैंडम नहीं है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो। नेक्स्ट क्वेश्चन में आप देखो नाइन पिकोफैराड धारिता वाले तीन संधारित्रों को, यह तो बहुत आसान क्वेश्चन है, श्रेणी क्रम में और समांतर क्रम में जोड़ने का इसमें क्वेश्चन है। तो नाइन पिकोफैराड धारिता वाले तीन संधारित्रों को श्रेणी क्रम में जोड़ा गया है, तो पहला संयोजन की कुल धारिता क्या होगी ये पूछा है। यदि संयोजन को 120 वोल्ट के संभरण, संभरण मतलब होता है सप्लाई, सप्लाई करंट को हम संभरण बोलते हैं, ठीक है, से जोड़ दिया जाए तो प्रत्येक संधारित्र पर क्या विभवांतर होगा ये निकालना है। तो दो क्वेश्चन हमको यहाँ पर निकालना है। तो सबसे पहले हम क्या निकालते हैं, इसका पहला पार्ट, ठीक है। तो यहाँ पर दिया तीन संधारित्र, हमारे तीन संधारित्र C one C two C three, तीनों का वैल्यू कितना है, नाइन पिकोफैराड है, तो तीनों का वैल्यू वही है, C one equal to C two equal to C three equal to nine picofarad. इसको हम यहाँ पर पिको फैराड में ही निकाल देते हैं। तो श्रेणी क्रम में जोड़ा जाए। अब आपको फार्मूला पता होना चाहिए कि श्रेणी समूहन का फार्मूला क्या होता है, ठीक है। तो श्रेणी क्रम में जोड़ने का जो फार्मूला होता है वो होता है वन अपॉन सी, सॉरी, ठीक है, जब कैपेसिटर को श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है, जब देखो रेजिस्टेंस और इसके साथ में फार्मूला में कंफ्यूजन होता है, हमेशा ध्यान रखना। रेजिस्टेंस को श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है तो R one equal to R one plus R two, इसको जब श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है तो वन अपान में होता है, तो ये हो जाएगा one upon C S for series, ठीक है, एस फॉर सीरीज लिखा हूं मैं, तो ये हो जाएगा equal to one upon C one plus one upon C two plus one upon C three. अब इसके वैल्यू को हम यहाँ पर पुट अप कर देते हैं, तो that implies ये हो जाएगा one upon C S equal to C one का वैल्यू कितना है नाइन, तो one upon nine plus one upon nine plus one upon nine ये होगा। आगे सॉल्व करें तो हो जाएगा one upon C S equal to three upon nine, इसका वैल्यू हो जाएगा three upon nine, that implies one upon C S equal to one upon three. यहाँ उलटना नहीं भूलना, ज़्यादातर स्टूडेंट यहाँ मिस्टेक करते हैं, उलटना भूल जाते हैं, तो यहाँ पर दोनों साइड को उलटना है। तो देयरफॉर यहाँ पर सी एस का वैल्यू कितना हो जाएगा थ्री पिको फैराड, ठीक है, थ्री पिको फैराड क्या हो गया, इसका श्रेणी समूहन में वैल्यू हो गया। अब देखो थ्री पिको फैराड तो इसका आ गया, रिजल्टेंट आ गया, वोल्टेज इसमें 120 दिया है, 120 वोल्ट के संभावित से क्या है, संधारित्र पर विभवांतर क्या होगा, प्रत्येक संधारित्र पर विभवांतर क्या होगा। तो विभवांतर निकालने के लिए हमको क्या निकालना पड़ेगा, आवेश। आपको मालूम है कि श्रेणी क्रम में आवेश नियत होता है, तो इसलिए आवेश बराबर, आवेश बराबर Q बराबर होगा C into V, C into V, Q बराबर सी वी होता है। जब तक हम आवेश नहीं निकालेंगे तब तक प्रत्येक में विभवांतर हम नहीं निकाल सकते। तो यहां से आवेश निकालें, और ये बात आपको पता है कि जब संधारित्रों को श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है तो आवेश का मान नियत होता है। मतलब अभी जो हम आवेश निकालेंगे वो पहले में भी रहेगा, दूसरे में भी रहेगा, तीसरे में, सभी में रहेगा, ठीक है। तो इसके मान को पुटअप किया जाए, that equal, तो आवेश Q बराबर कितना हो जाएगा, C अभी हमने निकाला है थ्री पिको फैराड को फैराड में चेंज कर दें टेन टू माइनस ट्वेल्व, और इंटू कितना हो जाएगा, वोल्ट कितना बोला है 120, ठीक है, 120 वोल्ट होगा, तो बारह तिया छत्तीस, तीन सौ साठ, ठीक है। इसको पिको फैराड में ही रहने दें, वोल्ट को कोई ज़रूरत नहीं है, यहाँ यूनिट चेंज करने का कोई ज़रूरत नहीं है, आखिर कट के वही आ जाएगा, कट के वही आ जाएगा। तो थ्री इंटू वन ट्वेंटी मतलब तीन सौ साठ, थ्री सिक्सटी ये आ जाएगा, ठीक है। तो थ्री सिक्सटी इसका क्या हो जाएगा, आवेश का मान हो जाएगा, और चूंकि ये पीको में है तो इसको भी पीको कूलाम लिख देंगे, इसलिए यूनिट चेंज करने का जरूरत नहीं है। अब देखो चूंकि हमने आवेश निकाल लिया है तो प्रत्येक पर अपने को क्या निकालना है, प्रत्येक पर आवेश, तो किस पर, C1 पर आवेश, मान लो हम निकालना चाहते हैं कि C one sorry C one पर विभव विभव विभव, सब पर विभव पूछा है, तो C1 पर विभव जिसको हमने मान लो V1 कह दिया, तो V बराबर क्या हो जाएगा यहाँ से Q अपान C, तो Q अपान C ये फार्मूला हम यूज करेंगे, तो Q अपान C1 इसका वैल्यू होगा, क्योंकि अभी उसका धारिता C1 की धारिता C1 है, that equal. अब यहाँ पर हमने क्या निकाला है, Q का मान निकाल लिया है 360 और C1 कितना है 9 पिकोफैराड, नौ तो नौ चौक छत्तीस, ये कितना हो जाएगा इतना वोल्ट, 40 वोल्ट हो जाएगा। तो C1 पर विभव 40 वोल्ट होगा। इसी प्रकार से यदि हम बाकी पर निकालें तो चूंकि सब मान बराबर है तो सब उसको भी बराबर ही आना है, कुछ नहीं ऐसी है। C2 पर विभव, अब यदि हम C2 पर विभव निकालना चाहें तो C2 पर विभव V2 equal to क्या हो जाएगा Q upon C two, Q upon C two होगा। अब इसके मान को पुटअप कर दिया जाए तो आवेश का मान कितना है यहाँ पर 360, ये हो जाएगा 360 और अपान C2, तो C2 का मान भी 9 है, तो ये भी कितना हो जाएगा 40 वोल्ट हो जाएगा। और C3 भी का मान इतना हो जाएगा, ठीक है। तो C3 पर, C3 पर विभव, C3 पर विभव यदि V3 हो जाए तो Q अपान क्या होगा C3 होगा। अब यहाँ पर ही वैल्यू को हम पुटअप कर दें तो वैल्यू मान करने पर Q का मान कितना है 360, ये हो जाएगा 360 और अपान धारिता का मान कितना है 9, तो यहाँ पर भी 40 वोल्ट। यहाँ पर आप आंसर का चेक कर सकते हो, कैसे चेक कर सकते हो, देखो आपको मालूम है कि सीरीज कॉम्बिनेशन पर जो टोटल विभव है सब उनके विभव के योगफल के बराबर होता है। तो क्वेश्चन में हमको दिया हुआ है कि 120 वोल्ट से जोड़ा गया है। अब देखो यहाँ पर आंसर जो आया है वो तीनों 40 40 आया है। देखो ये 40 वोल्ट आया और ये 40 वोल्ट आया और ये 40 वोल्ट आया, तो 40 धन 40 धन 40 बराबर 120 वोल्ट होगा। तो नेचुरली यहाँ से आंसर का भी चेकिंग हो जाता है कि 120 वोल्ट का सप्लाई हम उसको दे रहे हैं। सप्लाई मतलब हिंदी में संभरण, हिंदी शब्द बड़ा कठिन होता है, सप्लाई सबको बहुत आसानी समझ में आता है। तो जब हम उसको 120 वोल्ट का सप्लाई दे रहे हैं तो पहले संधारित्र पर 40 वोल्ट, दूसरे पर 40 वोल्ट, तीसरे पर 40 वोल्ट जा रहा है। ऐसा क्यों हो रहा है मालूम? क्योंकि सबकी धारिता अलग है, आवेश तो नियत होता ही है। ये कॉन्सेप्ट आपको क्लियर रहना चाहिए कि किसमें क्या नियत होता है, किसमें क्या बदल जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर चूंकि तीनों की धारिता बराबर है, आवेश तो बराबर ही है, तो नेचुरली उनका विभव भी बराबर होगा। तो ये एक बहुत अच्छा क्वेश्चन है और सब पर अलग अलग हमने विभव निकाला, C1 पर, C2 और C3 पर, ठीक है। हाँ, सब में यदि आवेश नहीं आता, सब में यदि विभव का मान, सबका धारिता अलग अलग रहता, मान लो सबकी धारिता अलग अलग है तो सब पर विभव का मान भी अलग अलग होता, आवेश नहीं बदल सकता क्योंकि सीरीज में आवेश कांस्टेंट होता है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 2.7।
मतलब सेवन नंबर क्वेश्चन। 2.7 एक्सरसाइज का मतलब समझते हो ना एनसीईआरटी में, टू मतलब चैप्टर नंबर टू और सेवन मतलब उसका सेवन क्वेश्चन। एनसीईआरटी में क्वेश्चन ऐसा लिखा जाता है। चलिए यहाँ पर देखिए, टू पिको फैराड, थ्री पिको फैराड और फोर पिको फैराड, ठीक है। ये टू पिको फैराड, थ्री पिको फैराड और फोर पिको फैराड धारिता वाले तीन संधारित्र पार्श्व क्रम में जोड़े गए हैं, ठीक है, पार्श्व क्रम में जोड़े गए हैं। संयोजन की कुल धारिता क्या होगी? पार्श्व क्रम का मतलब क्या होता है? पार्श्व क्रम का मतलब क्या होता है? पैरेलल। कभी कभी हिंदी वर्ड बहुत कठिन हो जाता है। पार्श्व क्रम मतलब पैरेलल, पैरेलल कॉम्बिनेशन। तो अभी हम सीरीज का देखें, ये पैरेलल का क्वेश्चन है, ठीक है। बिल्कुल देखो 2.6 में सीरीज का क्वेश्चन दिया तो 2.7 में समांतर का क्वेश्चन दिया। एनसीईआरटी क्वेश्चन में यही चीज मुझे अच्छा लगता है कि जब सीरीज वाला बताया तो तुरंत एक समांतर वाला भी बताओ, ताकि दोनों का कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर है। वैसे वास्तव में देखा जाए तो कॉन्सेप्ट क्लियर करने के लिए एनसीईआरटी से कोई बेस्ट बुक नहीं है आपके पास। इसके बाद फिर आपको ऊपर लेवल पर एक्सरसाइज को स्टार्ट करना चाहिए। इसीलिए इस सेशन में तो हम कंप्लीट एनसीईआरटी के ही न्यूमेरिकल आपको हंड्रेड परसेंट कराएंगे। पहले भी कराया हुआ है, लेकिन इस सेशन में कंप्लीट हम उसको <coughs> फर्स्ट चैप्टर से लास्ट चैप्टर तक आपको हंड्रेड परसेंट एनसीईआरटी का numericals कराएंगे, ये आप ध्यान रखना। और आप बहुत अच्छे से उसको ध्यान से करो, वो बोर्ड एग्जाम में, कॉम्पिटिटिव एग्जाम में, सब में आपका इंपॉर्टेंट है। चलिए तो यहाँ पर हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करें। अब यहाँ पर क्वेश्चन में हमको क्या दिया हुआ है, यहाँ पर तीनों का क्वेश्चन में जो वैल्यू है अलग अलग वो दिया हुआ है। देखो यहाँ पर क्या दिया है, सी वन का वैल्यू दिया है कितना, टू पिकोफैराड, सी टू का वैल्यू दिया हुआ है थ्री पिकोफैराड और सी थ्री का वैल्यू दिया हुआ है फोर पिकोफैराड, इतना दिया हुआ है। संयोजन की कुल धारिता, तो पहला पार्ट तो बहुत आसान है जिसमें सीधा सीधा पूछा है कि संयोजन की कुल धारिता क्या होगा, वो भी समांतर क्रम में, ठीक है। तो सॉल्यूशन का पहला पार्ट क्या है, समांतर में, समांतर क्रम में जोड़ा गया है पार्श्व क्रम में, तो इसका C जो वैल्यू होगा C वो तीनों को सीधा सीधा योगफल के बराबर होगा, C one plus C two plus C three. पहला पार्ट तो बस टाइम पास है, लेकिन यहाँ पर कोई फार्मूला को मिस्टेक कर दिया तो टाइम पास नहीं है, मिस्टेक बहुत होता है मेरे को मालूम है। तो हो जाएगा टू प्लस थ्री प्लस फोर, ठीक है, चार तीन सात और दो नौ, तो नाइन पिको फैराड ये इसका आंसर आएगा। फिर क्या बोलता है, यदि संयोजन को 110 वोल्ट के संभार से जोड़ दिया जाए, यहाँ पर क्या है 110 वोल्ट से जोड़ा गया है, 110 वोल्ट से जोड़ा गया है, तो इसका प्रत्येक पर आवेश ज्ञात कीजिए। अब आपको मालूम है कि जब समांतर क्रम में जोड़ा जाता है तो सब में आवेश का मान अलग अलग होता है, ठीक है। तो यहाँ पर भी हम क्या करें, यहाँ पर भी हम क्या निकाल लें, टू इंटू हंड्रेड। यहाँ आवेश निकालने का जरूरत नहीं है, आवेश तो निकालना ही है अपने को, प्रत्येक पर आवेश का मान ही तो ज्ञात करना है, तो सीधा निकलेगा। क्यों? क्योंकि सब पर विभव समान होगा। देखो समांतर क्रम में विभव समान होता है, समांतर क्रम में विभव नियत होता है, ये आपको पढ़ाया जा चुका है। इसीलिए मैं बोल रहा हूं कि न्यूमेरिकल करने के लिए कॉन्सेप्ट क्लियर होना बहुत जरूरी है विथ फार्मूला। तो यहां पर विभव का मान क्या है, नियत है, तो विभव तो निकालने की जरूरत नहीं है, तो सब में हमको विभव एक सौ वोल्ट ही यूज करना है और सबकी धारिता तो अपने को अलग अलग पता है, तो आवेश निकालने में कोई प्रॉब्लम नहीं है, यहाँ पर काम आसान है। तो सबसे पहले हम निकाल लेते हैं पहला बी पार्ट का पहला आंसर क्या है, सी वन पर, सी वन पर आवेश, सी वन पर आवेश, इसको यदि मैं क्यू वन कह दूं तो Q बराबर सी भी होता है, तो सी वन इंटू we होगा, क्योंकि उसकी धारिता तो अलग है लेकिन विभव क्या है, कांस्टेंट है। ठीक है, चलिए तो मान को भरे हम इसका, that equal C one का जो वैल्यू है, सी वन का जो वैल्यू है कितना है, सी वन का वैल्यू दिया है कितना, टू पिकोफैराड, तो two into hundred, two into hundred तो कितना हो गया, टू हंड्रेड पिको कुलाम। ठीक है, पिको में आंसर दे रहे हैं तो पिको में निकालेंगे, नहीं तो फिर हम क्या करते हैं उसको कुलाम में निकालते हैं, तो टू हंड्रेड हो गया। फिर सी टू पर आवेश, सी टू पर जो आवेश का मान है जिसको हम क्यू टू कह दें, तो क्यू टू इक्वल टू हो जाएगा C two into V, C two into V होगा, that equal C to का मान कितना है, देखो यहाँ पर नाइन पिकोफैराड, तो इसका वैल्यू हम नाइन पुट कर दें तो हो जाएगा नाइन इंटू हंड्रेड, मतलब कितना हो गया नाइन पिको कुलाम। अरे नाइन नहीं, थ्री, सॉरी सॉरी नाइन तो टोटल है, थ्री, सॉरी थ्री हो गए, वही मैं सोचा नाइन कहाँ से आ जाएगा, थ्री इंटू हंड्रेड तो कितना हो गया थ्री हंड्रेड पिको कुलाम, ये हो गया। अब इसके बाद हम निकाल लें किस पर, सी थ्री पर निकाल लें, सी थ्री पर आवेश, सी थ्री पर आवेश, सी थ्री पर आवेश को यदि हम क्या करें, हाँ, क्यू थ्री मान लें, तो क्यू थ्री इक्वल टू कितना हो जाएगा C three into V, C three into V हो जाएगा, that equal to C three का वैल्यू क्या दिया है क्वेश्चन में, फोर पिकोफैराड दिया हुआ है। ठीक है, तो ये कितना हो जाएगा फोर और इंटू ये कितना है हंड्रेड, तो कितना हो जाएगा ये फोर हंड्रेड पिको कुलाम। तो ये इसके अलग अलग आवेश होंगे। देखो इसमें आवेश का मान अलग अलग आ रहा है, है ना, क्योंकि ये पैरेलल कॉम्बिनेशन है तो 200 पिको कूलाम, 300 पिको कूलाम और फिर 400 पिको कूलाम, ये इसका आंसर होगा। ओके, तो ये सीरीज और पैरेलल कॉम्बिनेशन पर बेस्ड ये दोनों बहुत अच्छा क्वेश्चन है। यहाँ हमको पता चलता है कि किस प्रकार से सीरीज और पैरेलल में हम कैलकुलेशन करते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलें। पट्टिकाओं के बीच वायु वाले एक समांतर पट्टिका, मतलब पट्टिकाओं के बीच में क्या है, वायु भरा हुआ है, एयर भरा हुआ है, और उसमें समांतर पट्टिका के प्रत्येक पट्टिका का क्षेत्रफल six into ten to power minus three metre cube है तथा उनके बीच की दूरी क्या है, थ्री एम एम है। संधारित्र की धारिता परिकलित कीजिए। यदि इस संधारित्र को हंड्रेड वोल्ट के संभरण से जोड़ दिया जाए तो संधारित्र की प्रत्येक पट्टिका पर कितना आवेश होगा, ये हमको निकालना है। तो ये कैपेसिटर पर ही बेस्ड क्वेश्चन है और यहाँ पर क्या दिया हुआ है देखो, एक बार क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ो आप लोग। पट्टिकाओं के बीच वायु वाले एक समांतर पट्टिका संधारित्र, पट्टिका का क्षेत्रफल six into ten to the power minus three, उनके बीच की दूरी थ्री एम एम, संधारित्र की धारिता परित कीजिए। पहला पार्ट तो है, पहला पार्ट है संधारित्र की धारिता की गणना कीजिए, ठीक है। तो समानता, इसको पहला पार्ट को मैं ए कह देता हूं। तो हमको मालूम है समांतर प्लेट संधारित्र की धारिता का फार्मूला होता है C equal to A epsilon naught upon D. तो पहला तो सीधा सीधा क्वेश्चन है, that equal, देखो यहाँ पर प्रश्न दिया है कि प्रत्येक पट्टिका का क्षेत्रफल इतना दिया हुआ है, कितना, six into ten to the power minus three, ये हो गया। अब एप्सिलॉन not का वैल्यू हमको याद रहता है, उसको सीधा वैल्यू अपने को पुटअप करना है। तो eight point eight five four into ten to the power minus twelve, ये एप्सिलॉन not का वैल्यू होगा। अपान डी, इनके बीच की दूरी कितना है, थ्री मिलीमीटर है, ठीक है। तो थ्री मिलीमीटर को अपन मीटर में चेंज कर देते हैं तो कितना हो जाएगा, three into ten to the power minus three, ये हो जाएगा। तो इससे तो हमारा सीधा सीधा निकल जाएगा क्या, धारिता, तीन दूनी छः, दो का इसमें गुणा करेंगे और दस का घात को सॉल्व करेंगे। तो दो का गुणा करें किसके साथ, eight point eight five four के साथ, आठ दूनी सोलह, फिर दस की घात, दस की घात ऋण तीन, तो ये दोनों कट जाएंगे, इन दोनों को भी कैंसिल आउट ही करा दो, ये दोनों को। अब इसके बाद eight point eight five four में दो को मल्टीप्लाई करो, कितना आ जाएगा, ये आ गया 1.77, एक जीरो उसके साथ में चला जाएगा, तो 1.77 ten to minus eleven, one point seven seven into ten to the power minus eleven coulomb, ये हो जाएगा उसकी धारिता। तो पहला पार्ट निकल गया कि उसकी धारिता कितनी होगी। दूसरा पार्ट, यदि इस संधारित्र को 100 वोल्ट के, दूसरा पार्ट में क्या बोला है, 100 वोल्ट के संभरण से जोड़ दिया जाए तो संधारित्र की प्रत्येक पट्टिका पर कितना आवेश होगा। माने हमको अब किसका वैल्यू पूछ रहा है, आवेश का वैल्यू पूछ रहा है। तो Q बराबर C V होता है, डायरेक्ट निकल जाएगा, दोनों पर आवेश का मान तो समान होगा। तो Q बराबर C इंटू we से, चूंकि Q बराबर C इंटू we, इस फार्मूला को हम यूज करें तो that equal संधारित्र की धारिता हम निकाल चुके हैं कितना, 1.77 into ten to the power minus eleven, और इंटू वोल्ट दिया है कितना, हंड्रेड, हंड्रेड वोल्ट दिया है, दो जीरो इसके साथ में प्लस हो जाएगा, तो 1.77 into ten to the power minus nine coulomb, ये इसका आंसर होगा। 1.77 into ten to the power minus nine coulomb, यह इसका आंसर होगा। ठीक है, तो Q बराबर सी वी से ये निकल जाएगा सीधा। Okay clear. चलिए अब क्वेश्चन में हमको बोला है, नेक्स्ट क्वेश्चन में, नेक्स्ट क्वेश्चन इसी क्वेश्चन पर बेस्ड है, टू पॉइंट, ये मतलब नौवां क्वेश्चन है वो आठवां पर बेस्ड है। क्या बोलता है, अभ्यास 2.8 में दिए गए संधारित्र की पट्टिकाओं के बीच यदि 3 एम एम मोटी अभ्रक की एक सीट परावैद्युतांक 6 रख दी जाए तो स्पष्ट कीजिए कि क्या होगा। पहला, विभव संभरण जुड़ा ही रहेगा। जब विभव संभरण जुड़ा ही रहेगा मतलब विभव उसके साथ में सप्लाई करता ही रहेगा आवेश, विभव संभरण जुड़ा रहेगा तब, तो इसका वैल्यू क्या होगा बोलता है, थ्री एम एम मोटी अभ्रक की एक सीट, ये इसकी मोटाई का कोई मतलब नहीं है यहां पर, क्योंकि फार्मूला होता है परावैद्युतांक का C dash equal to C into K, मतलब जब परावैद्युत पदार्थ को भर दिया जाता है प्लेट के बीच में तो वहां पर जो सी डैश होगा सी इंटू के होगा, तो सीधा सीधा इसका वैल्यू निकल जाएगा that equal सी तो हम निकाल चुके पिछले क्वेश्चन में, इसी के बेस पर इसको बनाना है। तो 1.77 point seven seven into ten to the power minus nine, one point seven seven into ten to the power minus nine और इंटू छः का गुणा हो जाएगा, क्योंकि क्वेश्चन में इसका वैल्यू कितना दिया हुआ है, सिक्स दिया हुआ है। तो 1.77 में टेन टू पावर माइनस नाइन का मल्टीप्लाई कर देंगे तो आंसर आ जाएगा 1.062 into ten to the power minus ten, one point zero six two, one point zero six two into ten to the power minus ten, ये हो जाएगा फैराड। क्लियर? और क्या होगा, आवेश। बस और कुछ क्वेश्चन में स्पष्ट है नहीं कि क्या क्या निकालने बोलता है, क्या होगा बोलता है, तो क्या होगा, इसकी धारिता इतना हो जाएगा और क्या हो जाएगा, मान लो आवेश निकालना चाहे, मान लो आवेश कितना रह जाएगा, तो क्यू डैश बराबर क्या जाएगा, सी डैश इंटू we हो जाएगा, क्यू बराबर सी वी होता है। तो अब जो नया सी डैश हम निकाले हैं उसका वैल्यू यहाँ पर पुटअप कर देंगे, that equal one point zero six two into ten to the power minus ten और इंटू, चूंकि यहाँ पर वोल्टेज सप्लाई किया जा रहा है, ठीक है, विभव संभरण जुड़ा ही रहे। तो पिछले क्वेश्चन में विभव दिया है ना, पिछले क्वेश्चन में विभव कितना दिया था, हंड्रेड वोल्ट, तो बस यहाँ पर हंड्रेड का मल्टीप्लाई हो जाएगा क्योंकि सप्लाई जारी है, तो आवेश का मान इतना हो जाएगा, बस ये हो जाएगा one point zero six two, second part इसका ऐसी है, ten to the power minus eight हो जाएगा, ये दो जीरो इसके साथ में जुड़ जाएगा ये। और सप्लाई को हटा दिया जाए, दूसरा कंडीशन में क्या बोलता है, यदि सप्लाई को हटा दिया जाए तो सप्लाई को हटा दिया जाए तो धारिता पर तो कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, क्योंकि धारिता नियतांक होता है और धारिता का मान सप्लाई पर डिपेंड नहीं करता। मान लो उसकी धारिता दस फैराड है तो सप्लाई करो तो चाहे ना करो तो धारिता तो दस फैराड ही रहेगा, ठीक है। आवेश के मान पर प्रभाव पड़ता है ये। तो इस प्रकार से उस कंडीशन में जो आवेश का मान है, जब सप्लाई करेंगे तो हंड्रेड का मल्टीप्लाई होगा और जब पावर सप्लाई नहीं करेंगे तो हंड्रेड का मल्टीप्लीकेशन नहीं करेंगे, बस ये इसका आंसर होगा। तो संभरण ना हो, संभरण को हटा लिया जाए मतलब सप्लाई को हटा दिया जाए तो विभव का गुणा नहीं होगा।
ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में चलें। 12 पिकोफैराड का एक संधारित्र 50 वोल्ट की बैटरी से जुड़ा है। 12 पिकोफैराड का एक संधारित्र 50 वोल्ट की बैटरी से जुड़ा है। संधारित्र में कितना स्थिर वैद्युत ऊर्जा संचित होगा? ये एनर्जी पर बेस्ड क्वेश्चन है, जो संधारित्र पर या किसी आवेशित पिंड पर जो ऊर्जा का फार्मूला हमने आपको बताया था उसी पर बेस्ड क्वेश्चन है ये। ठीक है, तो ये क्वेश्चन क्या हो जाएगा, E U equal to one upon two C V square होता है, डायरेक्ट फार्मूला है इसका। ऊर्जा का जो फार्मूला है वो आप यूज करो। तीन फार्मूला मैं बताया था संधारित्रों पर ऊर्जा का, ऊर्जा का पुनर्वितरण भी पढ़े थे। तो U equal to one upon two C V square को क्यों यूज करेंगे हम, क्योंकि C और V का वैल्यू यहाँ पर दिया हुआ है। तो one upon two fifty volt और ट्वेल्व पिको फैराड, ठीक है, तो ट्वेल्व इंटू फिफ्टी वोल्ट, फिफ्टी का स्क्वायर, यदि हम इसको पिको फैराड पर ही सॉल्व करें तो सीधा सीधा इसका वैल्यू को पुटअप कर देंगे, ठीक, ठीक है, या farad energy SI unit में, तो इसका मान को बदल दो, twelve into ten to the power minus twelve into voltage कितना फिफ्टी, फिफ्टी का स्क्वायर। अब इसको सॉल्व करो, इसको सॉल्व करो तो आंसर आ जाएगा दो छक्के बारह, पचास पचास, दो छक्के बारह पचास, ये आ जाएगा one point five into ten to power minus eight, one point five into ten to the power minus eight joule, ये इसका आंसर होगा। तो सीधा इस फार्मूला पर बेस्ड है, u बराबर one upon two C V square. बहुत सरल प्रश्न है, बहुत ही सरल प्रश्न है, बस आपको फार्मूला याद रहना चाहिए। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन, ये क्वेश्चन देखो आप ध्यान से, ये भी डायरेक्ट फार्मूला पर बेस्ड है। 200 वोल्ट संभरण से एक 600 पिकोफैराड के संधारित्र को आवेशित किया जाता है, फिर इसको फिर इसको संभरण से वियोजित कर देते हैं, मतलब हटा देते हैं, तथा एक अन्य 600 पिकोफैराड वाले अनावेशित संधारित्र से जोड़ देते हैं। ठीक, इस प्रक्रिया में कितनी ऊर्जा ह्रास होगी? मैं आपको भी बताया, loss of energy, redistribution of charge. Question को एक बार ध्यान से पढ़ो, ठीक है। अपने पास 200 वोल्टेज का सप्लाई हो रहा है और धारिता है 600 पिकोफैराड। इसको मैं थोड़ा सा गिवन लिख देता हूं, ठीक है, ज्यादा डेटा दिया हुआ है तो कंफ्यूजन मत हो। गिवन क्या कि विभव जो है 200 वोल्ट है, C1 का जो वैल्यू है 600 पिकोफैराड, फैराड में लिख लेंगे जब लिखना होगा। फिर इसको संभरण वियोजित करते तथा एक अन्य 600 पिकोफैराड वाले अनावेशित संधारित्र से जोड़ देते हैं। बाद में जो दूसरा संधारित्र है C2, वो भी 600 पिकोफैराड का है।
लेकिन वो अनावेशित, अनावेशित मतलब वहां पर फिर विभव का मान क्या होगा, जीरो हो जाएगा। पहले इसको मैं we one कह देता हूं। सेकंड कंडीशन में, सेकंड कंडीशन में अनावेशित, तो आवेश नहीं रहेगा तो विभव शून्य हो जाएगा, लेकिन धारिता उतना ही, कितना, 600 पिकोफैराड। तो दो कंडीशन दिया हुआ है, थोड़ा ध्यान से समझना। ये पहला कंडीशन है जिसमें विभव 200 वोल्ट का दिया है और धारिता 600 पिकोफैराड है। दूसरे कंडीशन में हम क्या किए, सप्लाई बंद कर दिए तो विभव जीरो हो गया, लेकिन उसकी धारिता दूसरे वाली की भी कितना है, 600 पिकोफैराड है। अब हमको यहाँ पर निकलता, निकालना है लॉस ऑफ एनर्जी, कितने ऊर्जा का ह्रास होता है। तो लॉस ऑफ एनर्जी का फार्मूला जो मैंने आपको बताया था, ऊर्जा हानि का फार्मूला, वो यूज करना है यहाँ पर। ऊर्जा हानि, ऊर्जा हानि का फार्मूला डेल यू बराबर, ठीक है, तो डेल यू बराबर क्या होता है, C one into C two upon two C one plus C two और under bracket V two minus V one का होल स्क्वायर। ये लॉस ऑफ एनर्जी का मतलब जब आवेश का पुनर्वितरण किया जाता है, एक आवेश को दूसरे आवेश के साथ में जोड़ा जाता है। देखो न्यूमेरिकल कराते समय एनी टाइम हम सिर्फ ये बात करते हैं कि चैप्टर में क्या पढ़े थे। बाय the way जितने भी लोग इस क्लास को पढ़ रहे हो और उनको ये चीज समझ में नहीं आ रहा होगा तो एक ही सजेशन है मेरा, पहले chapter concept formula and after that numericals, उसके बाद ही करना है भाई, नहीं तो न्यूमेरिकल बहुत बोरिंग और बहुत ही डिफिकल्ट हो जाता है। होता नहीं है डिफिकल्ट, जबरदस्ती हम लोग उसको डिफिकल्ट बना देते हैं, ठीक है। चलो तो वैल्यू पुटअप करें इसका, सब वैल्यू तो यहाँ पर मैं लिख दिया हूँ और वैल्यू पुटअप करके सिंप्लीफाई करें, बाकी क्या रखा है इसमें, सी वन सिक्स हंड्रेड, तो six hundred into ten to the power minus twelve, pico को चेंज कर दिया। C two six hundred into ten to the power minus twelve upon two C one plus C two, six hundred into ten to the power minus twelve plus six hundred into ten to the power minus twelve, ऐसे लिखने की जरूरत नहीं था, कैंसिल आउट हो जाएगा, और इंटू we to zero और we one कितना है टू हंड्रेड, इसका स्क्वायर, बस और कोई काम नहीं करना है। तो यहां से आप देखो कैसे सरल होगा ये, दस की घात ऋण बारह, दस की घात छः, दो बार जुड़ रहा है तो सेम हो जाएगा और इसके साथ में ये मल्टीप्लाई हो जाएगा, ठीक है। तो चलो एक बार इसको लिख देता हूँ, six hundred into ten minus twelve, चलो इसको लिख ही देता हूँ, That equal six hundred into ten to the power minus twelve into six hundred into ten to the power minus twelve. यहाँ पर कितना हो गया दो, और वो दोनों जोड़ के दुगना हो गए, तो two into six hundred into ten to the power minus twelve. और ये कितना है हमारा, ये है टू हंड्रेड का स्क्वायर, जीरो माइनस टू हंड्रेड मतलब टू हंड्रेड का दो बार गुणा, टू हंड्रेड इंटू टू हंड्रेड। चलिए क्या क्या सॉल्व हो जाएगा यहाँ से, सिक्स हंड्रेड सिक्स हंड्रेड से दस की घात ऋण बारह इसके साथ में कैंसिल आउट हो गया, ठीक है। एक टू इस टू के साथ में कैंसिल आउट होके हंड्रेड हो जाएगा और एक टू इसके साथ में कैंसिल आउट होके हंड्रेड हो जाएगा। अब इसको हम मल्टीप्लाई करें, जब हम इसको मल्टीप्लाई करें तो क्या हो जाएगा देखो, दैट इक्वल, अब इसका वैल्यू कितना होगा, six hundred, six hundred into ten to the power minus twelve और इंटू, एक बार लिख देता हूँ इसको, हंड्रेड इंटू हंड्रेड, तो जीरो का हिसाब किताब क्या हो जाएगा, एक दो तीन चार पाँच छः सात, तो six into ten to the power seven इसके साथ में वो सात पाँच बारह, तो माइनस फाइव, तो six into ten to the power minus five joule, इतना जूल क्या होगा इसका आंसर होगा, ठीक है। Six hundred into ten to the power minus six into ten to the power minus five, zero ठीक किए ना अपन, one two three four five six, अरे सॉरी दो दो चार दो छः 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 बारह, माइनस सिक्स आएगा, माइनस सिक्स दिया है आंसर में, माइनस सिक्स ही आएगा, ये इसका आंसर है। ओके, तो इस तरह से ये हमने एनसीईआरटी का सेकंड चैप्टर का numericals कंप्लीट किया, विभव तथा धारिता, ठीक है। न्यू एनसीईआरटी बुक से हम आपको पढ़ा रहे हैं जो 24 25 के लिए जो लेटेस्ट एनसीईआरटी का बुक आया है। तो आप एनसीईआरटी के numericals को बहुत ध्यान से करो और हम अपने सृजन 3.0 जो बैच हमारा चल रहा है, जिसमें हम आपको पढ़ा रहे हैं neet 2025 के लिए फिजिक्स का क्लास, उसमें भी हम कंप्लीटली एनसीईआरटी के क्वेश्चन को कवर कराएंगे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन के फॉर्म में। अब वो क्लासेस हमारा एक को आपको ओरिएंटेशन के बाद क्लास हमारा मंडे थर्ड से रेगुलर स्टार्ट हो जाएगा। तो जिन स्टूडेंट्स को भी नीट का प्रिपरेशन करना है वो एक क्लास ले सकते हैं, क्योंकि हम उसके बाद आप लेट ज्वाइन करोगे, एक तो भी हमने हंड्रेड स्टूडेंट्स टू हंड्रेड स्टूडेंट्स बढ़ा के हमने उसको आपको डिस्काउंट पर दिया हुआ है, और उसके बाद आप कंटिन्यूस उसमें पढ़ाई करोगे। बैकअप क्लास से परेशानी होती है, इसलिए आप शुरू से क्लास अटेंड करो। Okay okay, thank you, thank you so much.